समाजवादी पार्टी की सीटें बढ़ी, यस, सैंतालीस से 111, 11-12 परसेंट वोट भी बढ़ा। लेकिन उसका सबसे बड़ा कारण मैंने आरंभ में कहा था, गणित झूठ नहीं बोलता, परसेप्शन में खोट हो सकती है, गणित में खोट नहीं होती। दो दो चार। जब से उत्तर प्रदेश ने चुनाव देखे तब से लेके और आज तक, इंक्लूडिंग मुलायम सिंह जी की लीडरशिप में जो चुनाव हुए उनमें भी कभी, इवन अयोध्या जब चरम पर था तब भी, जब मुलायम सिंह मौलाना मुलायम के खिताब से नवाजे गए थे तब भी पचासी फीसदी चौरासी फीसदी मुस्लिम वोट सपा को कभी नहीं मिला। ये इस बार था जब चौरासी पचासी फीसदी मुस्लिम वोट मिला तो उसने आपके परसेंटाइल को अचानक से बढ़ा दिया। स्वाभाविक है, बढ़ ही जाएगा। डाटा कहता है चौरासी परसेंट के आसपास का वोट पोल, पोलराइज हुआ आपके पक्ष में मुस्लिम का। अब लड़ाई तो इसी की है कि मुसलमान आपसे खिन्न है, उसको लग रहा है कि विश्वास भंग हुआ, उसको लग रहा है कि हमारी बात नहीं उठाई। ये केवल मसला आजम खान का नहीं, शफीकुर रहमान बर्क भी वही बात बोल रहे हैं और आसपास के और तमाम लोग बोल रहे हैं। यही ना चेहरे हैं। अब मुसल सपा के मुस्लिम चेहरों में हम रामगोपाल यादव को तो शामिल नहीं कर सकते ना, वो तो जो लोग हैं वही रहेंगे ना। इसलिए ये सवाल मैंने उठाया। और भारतीय जनता पार्टी ये कह सकती है कि हमारा कोई लेन देना नहीं भाई, इनकी लड़ाई ठीक बात, लेकिन ना यह भी ठीक है कि जो सरकार में होता है उसकी भूमिका कहीं ना कहीं हर चीज में रहती। जो कुछ घटित होता है उसमें उसकी सीधी या डायरेक्ट या इनडायरेक्ट भूमिका होती है और भाजपा की भी है। मैं यहां इसका बहुत खुलासा नहीं करूंगा, लेकिन दोनों प्रकरणों में भाजपा की भी भूमिका है, शिवपाल यादव वाले में भी, आजम खान साहब वाले में भी। पर्दे पर कोई नहीं मानेगा, ना ये मानेंगे ना वो मानेंगे, लेकिन भूमिका है और स्वाभाविक है। इसकी सबसे बड़ी बेनिफिशियर भाजपा ही होगी, सबसे ज्यादा लाभ भाजपा को ही होगा, चाहे अधर वाले लटके और चाहे भंवर वाले फंसे हैं। बीजेपी को तो विन विन सिचुएशन है उसके सामने। सबसे बड़ा विपक्षी दल, उसके सबसे बड़ी पूंजी मुस्लिम जनमानस का भरोसा, वो अगर डिग जाए तो उसके बाद तो चुनाव साफ हो जाएगा ना। मायावती जी का हाथी वैसे ही कुपोषण का शिकार है, वो दुबला हो गया बहुत, और आपके साथ ये स्थिति बन गई तब क्या, तब तो फिर बीजेपी के लिए ठीक ही ठीक है। ये मसला है। और एक बात मैं हमेशा कहता हूं, इस गणित के इस जोड़ तोड़ से अलग हटके, कोई रूठे नहीं, कोई छूटे नहीं। ये बात मुलायम सिंह यादव ने हमसे एक बार कही थी 25-30 साल पहले। मोदी जी ने उसको दूसरे शब्दों में कहा, सबका साथ सबका विकास। हम्म? मैं उसको आर्थिक तरक्की और देश की तरक्की से, प्रदेश की तरक्की से नहीं जोड़ता, मैं पॉलिटिकल थ्योरी मानता हूं उसको। बड़ा नेता बनना है, बड़ी पार्टी चलानी है, तो जो हमको नहीं भी पसंद है वो भी पार्टी में रहे, वो भी चले साथ। मेहंदी साहब, क्योंकि सब कुछ एक आदमी नहीं कर सकता। जिस बात की ओर मोइन पठान इशारा कर रहे थे, एक बार मैंने उस बात को कहा था और डिटेल में। मुलायम सिंह यादव छोटे नेता थे नहीं ना, लेकिन वो जानते थे आजम खान को भी रखना चाहिए, मोहन सिंह को भी रखना चाहिए, बेनी प्रसाद वर्मा को भी रखना चाहिए, कपिल देव जी को रखना चाहिए, जनेश्वर मिश्रा जी को रखना चाहिए, जानते थे। वरना मुलायम सिंह ये भी कह सकते थे कि हम शिवपाल और रामगोपाल इतने बहुत हैं। तो मुलायम सिंह यादव ना मुख्यमंत्री रहते तीन बार और ना देश में रक्षा मंत्री होते। जब तक आप ये नहीं करेंगे, इनको इनके यहां तो एक अघोषित व्यवस्था थी कि बड़ी कुर्सी उसी को मिलेगी जो संघ के बैकग्राउंड से होगा, कौशलकांत के यहां। लेकिन इन्होंने असम में मुख्यमंत्री बनाया ना। मैंने संघ के एक बड़े पदाधिकारी से कहा कि ये आपका विचलन, उन्हें विचलन नहीं, पार्टी बड़ी हो गई है अमिताभ जी, अब ये सिद्धांत तो नहीं चल सकता, कोई मेरे साथ क्यों जुड़ेगा हमारे साथ अगर हम उसको निर्णायक पद नहीं दे सकते। ये है व्यवहारिकता, ये व्यवहारिकता है। वरना इनके यहां ये मान्यता थी कि बड़ा पद उसी को जो इन्होंने कई प्रदेश अध्यक्ष बनाए, केंद्र में मंत्री है कई ऐसे लोग जिनके संघ से कोई लेना देना नहीं, वो ध्वज प्रणाम नहीं जानते, वो शाखा नहीं गए कभी, वो संघ के विरोधी रहे अपने पूर्व के काल में। लेकिन हर आदमी की कुछ ना कुछ हैसियत है, कोई दो वोट जोड़ता है, कोई चार वोट जोड़ता है, लेकिन जोड़ता है ना, तब जाके राजा की तस्वीर बनती है। राजा की तस्वीर में चेहरा तो एक होता है, लेकिन उसमें जो पिक्सल होते हैं ना, वो करोड़ों होते हैं पिक्सल, वो करोड़ों पिक्सल ही कार्य करता है, वही जनाधार है, वही संगठन है। उसका ख्याल रखिएगा तो मामला दुरुस्त रहेगा, और नहीं तो फिर ऐसे ही होगा, कोई चौराहा अधर में होगा, कोई भंवर में होगा।
अब उत्तर चाहिए। ब्रॉट you bye Kesari मरहम एवं तैलम, वर्षों से दर्द पे सबसे ज्यादा असरदार। And Prayag PTMT bath fittings and accessories, quality बेमिसाल, लिख के ले लो।